सो हे गाइस, कैसे हो? मैं स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल करण के टेक पर। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हो हमारे पास M P G two setup box है DD Free dish का। तो इसमें ये परेशानी आ रही है कि हम इसको प्लग में लगाते हैं तो इसकी डिस्प्ले नहीं आ रही है, और डिस्प्ले क्यों नहीं आ रही है वो आपको इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले इसको ओपन कर लेते हैं। एंड गाइस जब तक मैं ओपन कर रहा हूं तब तक आप वीडियो को लाइक एंड चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। आपको इस चैनल पर ऐसी ही नॉलेजेबल वीडियोस मिलती रहेंगी। तो गाइस सबसे पहले हम इसके वायर को भी लगाएंगे, इसमें वायर नहीं है दोस्तों। चलिए इसको ओपन करते हैं, फिर आपको बताते हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। देख सकते हो ओपन कर दिया है हमने। गाइस जैसा कि आप देख सकते हो हमने इसके वायर भी लगा दिए हैं और इसके हम आपको वोल्टेज भी चेक करा के दिखाएंगे। सबसे पहले हम इसको पावर सप्लाई में लगा देते हैं। तो चलिए इसको पावर सप्लाई दे देते हैं हम, और मल्टीमीटर से आपको इसके वोल्टेज भी टेस्ट कराते हैं, इसमें वोल्टेज आ रहे हैं या नहीं। देखिए गाइस हमने पावर में लगा दिया है फिर भी ये ऑन नहीं हो रहा है। तो चलिए पावर में लगा देते हैं। अब हम अपने मल्टीमीटर से आपको इसके वोल्टेज चेक कराते हैं। देखिए इसमें लाइट नहीं आ रही है, बल्कि इसमें वोल्टेज आपके प्रॉपर आ रहे हैं। देखिए यहाँ पर सबसे पहले आपको 220 वोल्टेज की सप्लाई आपको टेस्ट करा दूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो, इसको एक मिनट देखिए आप, यहाँ पर 220 वोल्ट, यहाँ पर ये वोल्टेज एकदम प्रॉपर सही तरीके से आ रहे हैं। और अभी इस पावर सप्लाई के जो 3.3, 12, 5 और 24 वोल्ट होते हैं वो भी आपको मैं अभी टेस्ट कराऊंगा। देखिए यहाँ पर पावर सप्लाई हमारी एकदम सही है। अभी आपको वोल्टेज चेक कराता हूँ दोस्तों। देखिए सबसे पहले हम मल्टीमीटर को 20 वोल्ट पर सेट करेंगे और फिर आपको दिखाएंगे कि इसके वोल्टेज यहाँ पर प्रॉपर आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं। कि 20 पर हमने सेट कर लिया है और इसकी हम सबसे पहले इसकी सॉकेट को निकाल देंगे बाहर की साइड में और फिर आपको दिखाएंगे। तो गाइस सॉकेट को नहीं निकालते हैं, ऐसे ही हम एक बार आपको टेस्ट कराते हैं। तो दोस्तों मल्टीमीटर का जो ग्राउंड है हम बॉडी पर किसी भी पार्ट पर रखेंगे और जो पॉजिटिव साइड है हम एक एक करके वोल्टेज चेक करेंगे। देखिए यहाँ पर 3.3 आने चाहिए, यहाँ पर एकदम प्रॉपर तरीके से सही वोल्टेज आ रहे हैं। एंड सेकंड नंबर पर हमारी ग्राउंड होती है और थर्ड पर हमारे 24 वोल्ट थे वो आ रहे हैं। एंड दोस्तों उसके बगल में 12 वोल्ट की है, वो भी हमारे एकदम सही आ रहे हैं। देखिए 10-12 करके हिल रहा है दोस्तों, इसलिए ये हो रहा है। दोस्तों वोल्टेज यहाँ पर प्रॉपर है, ये ग्राउंड है और यहाँ पर 5 वोल्ट आएंगे। देखिए यहाँ पर इतना तो गाइस चल जाता है 19-20, लेकिन गाइस यहाँ पर दिक्कत क्या है, वोल्टेज तो हमारे आ रहे हैं इतने पर हमारा कार्ड ऑन होना चाहिए दोस्तों, वो कि ऑन नहीं हो रहा है। तो चलिए इसको हम इसकी प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। तो गाइस वीडियो पर बने रहिए, वीडियो में आपको मज़ा आएगा क्योंकि बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है। तो यहाँ पर हम एक रेगुलेटर आईसी को चेक करेंगे जो कि हमारे मदरबोर्ड में है, आप देख सकते हो जो हमारा जैक लगा हुआ है उसी के साइड में आपको एक ये रेगुलेटर आईसी आपको नज़र आएगी। देखिए कितनी छोटी आईसी है।
तो गाइस जैसा कि आप देख सकते हो इस रेगुलेटर आईसी को हम चेक करते हैं, इस पर वोल्टेज हमारे प्रॉपर आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं। इस पर आप एक चीज़ देखोगे कि इसकी एक साइड में तो एक ही लेग है और ये दूसरी तरफ में इसकी थ्री लेग है। तो सबसे पहले मल्टीमीटर को हम 20 वोल्ट की रेंज पर सेट करेंगे और जो मल्टीमीटर का ग्राउंड वाला है उसको हम इस सेट बॉक्स की ग्राउंड पर दे देंगे। और देखिए यहाँ पर सबसे पहले हम मल्टीमीटर को 20 वोल्ट की रेंज पर सेट कर लेते हैं। देखिए सेट कर लिया है। अब देखिए दूसरी साइड में जो एक ही लेग है उस पर आपको 1.8 के करीब वोल्टेज आने चाहिए। अगर आपका 1.6 आ रहा है तो आपके वोल्टेज गलत है। और यहाँ पर राइट साइड में आप देखोगे तो 4 वोल्टेज आएंगे। और दोस्तों जो हमारी बीच वाली प्रॉब होगी वो ग्राउंड होती है। और दोस्तों जो फर्स्ट वाली हम सॉरी दोस्तों जो फर्स्ट वाली प्रॉब होती है वो ग्राउंड होती है और दूसरी वाली पर आपको 1.8 वोल्टेज आपको मिलेंगे। तो गाइस जैसा कि आपने देखा हमारे वोल्टेज प्रॉपर आ रहे थे, फिर भी हमारा ये कार्ड ऑन नहीं हो रहा है। तो हम क्या करेंगे, सप्लाई को हटाएंगे और ये 3.7 वोल्ट की जो बैटरी होती है जिससे हमारी डिस्प्ले चलती है उससे हम डायरेक्ट इस पर कनेक्शन कर देंगे। जैसा कि आप देख सकते हो जो हमारे लास्ट में है, फर्स्ट लाइट्स लास्ट से आप देख सकते हो फर्स्ट वाली रेड पर लगाएंगे और सेकंड वाली वो ग्राउंड होती है। तो देखिए यहाँ पर हमारी जो डिस्प्ले में कुछ भी लाइट शो नहीं हो रही है। इसका मतलब आप यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि इसमें क्या प्रॉब्लम आ सकती है। तो यहाँ पर आप देखोगे यहाँ पर एक आईसी लगी हुई है, जैसा कि आपको दिखा दूँ। देखिए यहाँ पर जो ये आईसी है ना, सबसे पहले आपको इसको ही रिमूव कर देना है। आपके दूसरे कार्ड मेरे पास यहाँ पर देख सकते हो ये आईसी इस पर लगी हुई है, तो आप इसको यहाँ पर चेंज कर सकते हो और आपकी डिस्प्ले जो है सेट टॉप बॉक्स आपका ऑन हो जाएगा। दोस्तों ये मेरी गारंटी है, क्योंकि यहाँ पर यही आईसी इस प्रॉब्लम में यही आईसी ख़राब हो जाती है ऐसी परेशानी में। तो आपको एक बार मैं आपको दिखा दूं, इसको जो इस कार्ड को लगा के आपको दिखाऊं, ये दोस्तों मेरा बिल्कुल सही कार्ड है। देखिए यहाँ पर मैंने लगा दिया है 3.7 वोल्ट की बैटरी को, और इसकी अब डिस्प्ले को भी लगा के हम चेक करते हैं कहीं डिस्प्ले ख़राब तो नहीं है। तो देख सकते हो यहाँ पर डिस्प्ले मैंने लगा दी और डिस्प्ले जो है हमारी ऑन हो चुकी है एकदम सही तरीके से। दोस्तों कैमरे में आपको एट एट नज़र आ रहा है, लेकिन ये एकदम सही तरीके से चालू डिस्प्ले हो रही है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो एकदम सही तरीके से। मैं आपको एक और बार यहाँ पर लगा के दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हो एकदम सही तरीके से हमारा 99 नंबर का चैनल यहाँ पर चालू है और एकदम सही तरीके से हमारी डिस्प्ले प्रॉपर वर्क कर रही है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि आपको इस आईसी को, 8 पिन आईसी को यहाँ पर दूसरे किसी बोर्ड में से ये आईसी आपको डाल देनी है और आपका जो कार्ड है एकदम सही हो जाएगा। DD Free dish box आपका एकदम चालू हो जाएगा, जैसा कि मैंने आपको इस वीडियो में जानकारी दी। दोस्तों ये प्रॉब्लम ज़्यादातर इसी आईसी के लिए होती है, तो इस आईसी को आप चेक करना और आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। तो गाइस वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। ऐसी ही वीडियोस रोज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए दोस्तों मैं इसकी आईसी को इस कार्ड में दूसरे किसी कार्ड में से रिप्लेस करके इसको बोर्ड को सही करूँगा। तो गाइस आपको भी कर देना है। देखिए यहाँ पर ये रेगुलेटर आईसी थी हमारी, ये अगर ख़राब होती तो हम इसको चेंज कर देते, जो हमारी रेगुलेटर आईसी लगी हुई है तो हमारा कार्ड बिल्कुल वर्क करता। दोस्तों ऐसी ही वीडियोस मिलती रहेंगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक।